यह जो आप गुलाब देख रहे हैं, इस पौधे पर हमने कलम किया था लगभग तीन महीने पहले और इसके बाद में आप देख रहे हैं कि इस पर फूल खिल गया है। तो इस तरीके से आप भी अपने घर पर जो गुलाब के पौधे रहते हैं उस पर अनेक तरीके के गुलाब के फूल पा सकते हैं। सिर्फ आपको कलम करना है। तो वह कलम किस तरह करना चाहिए गुलाब के पौधे पर, इसकी पूरी जानकारी हमारे प्लेलिस्ट में गुलाब के पौधे पर कलम करने का बहुत सारे वीडियोस हमने अपलोड किए हैं। साथ में result वीडियो भी अपलोड किए, जो सफल परिणाम है ये देखिए। यह जॉइंट पोर्शन है जहाँ से यह अंकुर बड़ा हुआ और इस पौधे पर फूल निकला है। एक सब्सक्राइबर का क्वेश्चन था कि एक पौधे पर हम ज़्यादा फूल नहीं ले सकते, पर ऐसा नहीं होता। आपको अलग-अलग जो ब्रांचेस रहती है उस पर आपको कलम करना है, या तो एक ही जो ब्रांच रहेंगी उस पर आप अगर दो से तीन कलम करेंगे अलग-अलग फूल की गुलाब के, तो वहाँ पर दो से तीन अलग-अलग फूल खिलेंगे। तो सिर्फ आपको कलम करना है। जैसे इस पौधे पे देखिए सफ़ेद, लाल और यहाँ पीला कलर का फूल खिला है। तो यहाँ पर बहुत सारे गुलाब के फूल हैं और उन पर हमने अलग-अलग शाखाओं पर अलग-अलग फूल की कलम करे हैं।